हेलो दोस्तों, यहाँ पर शेयर की है आज मैंने बिना लहसुन प्याज के कम मसालों में बनने वाली एक परफेक्ट आलू gobhikisabji खाने में बहुत टेस्टी लगती है। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे कढ़ाई रख दी है मैंने गर्म होने के लिए, उसमें डाल दिया है मैंने मस्टर्ड ऑयल। आप चाहो तो कोई सा भी ऑयल यहाँ पे यूज कर सकते हो। जैसे ही ये ऑयल हमारा गर्म होगा तो इसमें मैंने डाल दिया है आधा चम्मच जीरा। जीरा पकने के बाद इसमें डाले हैं मैंने थोड़े से मेथी दाने। मेथी दाने से सब्जी का टेस्ट बढ़ जाता है। उसके बाद यहाँ पे मैं दो से तीन हरी मिर्चियों को लंबा काट लिया था, वो इसमें डाल दूँगी। और यहाँ पे मैंने दो बड़े साइज़ के टमाटर लिए थे, लाल टमाटर लिए हैं, जिससे सब्जी का कलर अच्छा आ जाएगा। तो यहाँ पे दो मिनट तक हमें टमाटर को इसी तरह पकाना है। दो मिनट हो चुके हैं। तो यहाँ पे मैंने जो गो जो गोभी आलू लिए थे उनको अच्छे से काट के साफ़ कर लिया था, धो लिया था, पानी का अच्छे से निकाल दिया था, तो ये भी मैं इसमें डाल दूँगी। गोभी आलू को इसी तरह से हम दो मिनट तक इसी तरह से हम चलाएंगे। उसके बाद हम इसमें अपने सारे मसाले डाल देंगे। तो दो मिनट हो चुके हैं यहाँ पे गोभी आलू को हमारे चलाते हुए। तो इसमें मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले मैंने आधा चम्मच ही हल्दी पाउडर डाला है इसमें, साथ ही इसमें डाला है आ, आ, नमक टेस्ट के अनुसार। उसके साथ ही मैंने आधा चम्मच यहाँ पे लाल मिर्ची पाउडर डाला है, साथ में यहाँ पे मैंने आधा चम्मच ही धनिया पाउडर डाला है। नमक और मिर्ची आप अपने टेस्ट के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हो। अब सारे मसालों को आलू गोभी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको हम कवर करके जब तक पकाएंगे धीमी आंच पर, जब तक कि हमारी गोभी आलू अच्छे से पक ना जाए। तो यहाँ पे बीच बीच में आप चेक करते रहिएगा अपनी सब्जी को, नहीं तो कढ़ाई में लग जाएगी। और अच्छे से चलाते भी रहिएगा बीच में, जिससे सारी सब्जी अच्छे से पक जाएगी। कम मसाले में बहुत टेस्टी सब्जी बनती है, एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। और मेरी वाली रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको मेरी वाली रेसिपी कैसी लगी। तो देखिए यहाँ पे मेरी गोभी आलू अच्छे से पक चुकी है, कलर भी आपको दिख रहा होगा बहुत अच्छा आ चुका है। तो यहाँ पे चेक करने के बाद कि गोभी आलू हमारे से अच्छे से पक चुके हैं, तो इसमें हम अपने और मसाले ऐड कर देंगे लास्ट में, इससे सब्जी का स्वाद दोगुना और बढ़ जाएगा। तो ज़्यादा कुछ ऐड नहीं करना है। मैंने यहाँ पे थोड़ी सी कसूरी मेथी ऐड की है, साथ में आधा चम्मच गरम मसाला डाला है और थोड़ा सा चाट मसाला यहाँ पे मैं डालने वाली हूँ। चाट मसाला ना हो तो आप अमचूर पाउडर भी यहाँ पे यूज कर सकते हो। इससे क्या सब्जी का टेस्ट दो गुना बढ़ जाएगा। सारे मसालों को अच्छे से सब्जी में मिला कर हम इसको एक मिनट के लिए और कवर करके पकाएंगे। इससे सारे मसालों का फ्लेवर भी इसमें अच्छे से आ जाएगा। बन के तैयार है हमारी गोभी आलू की बहुत ही टेस्टी सब्जी, कम मसालों में बहुत टेस्टी लगती है। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा आपको कैसी लगी। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय।